जीप के तरफ से आने वाली दी मोश कमफ़र्टेबल एंड कैपेबल वाट वीकल कमपस के बारे में या दोस्तो इसका एक नेक्स जनरेशन जल्दी मार्केट में देखने को मिलने वाला है आपको बता दे इसके एकस्टीरियर और इंटीरियर में आपको कुछ बड़े बदला जिससे कि इसको प्रीमियम SUV बनाया जा सके तो इसी के बारे में आज के सूड़े में हम बात करने वाले हैं तो वीडियो में लास तक बने रहना दोस्तो अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करना तो दोस्तो सबसे पहले बात करें इसके लुक्स और डिजाइन की तो आपको बता दे नेक्स जेनरेशन को स्पोर्टी प्रोफाइल के साथ अप्ग्रेड किया गया है फ्रेंट में स्पोर्टी बंपर नए डिजाइन के शार्प LED हेड लेंप्स के साथ LED डे टाइम रनिंग लेंप्स दिये गए हैं दोस्तो SUV का रेर प्रोफाइल तो लगब पहले की तरह ही रहने वाला है पर हाम अगर इतना जरूर कहा जा सकता है कि कंपनिया थोड़े बदलाव के साथ टेल लेंप्स में LED ग्राफिक्स दे सकती है और आप कह सकते हो कि नेक्स जेनरेशन स्पोर्टी अंदाज के साथ अट्रक्टिव लग रही है दोस्तों बात करे इसके इंटीरियर और फीचर्स की तो आपको बता दे नेक्स जेनरेशन के इंटीरियर में कुछ बड़े बदलाव के साथ प्रीमियम अप्ग्रेड किया जाएगा दोसों जीब कमपस 2020 में फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लेस्टर देखने को मिलेगा वहीं सामने की तरफ एक बड़ा सा 9 इंच का इंफोटेंड मेंट सिस्टम इसीम के साथ देखने को मिलेगा जो एंड्रॉइड ओटो और एपल कारपले को सपोर्ट करेगा नेक्स जेनरेशन के अपग्रेडेशन में आपको वेंटिलेटिर सीटे पावर टेल गेट और बीट कमपनी की तर 4 लीटर का 6 सिलेंडर वाला टर्बो चार्ड पेट्रोल इंचिल देखने को मिलेगा जो की 170 PS की पावर और 250 न्यूटन मीटर का टॉक जनेर करता है जो की चलने के दौरान 17 किलो मीटर पर लीटर की एवरेज देता है दोस्तों इसके कुछ वेरियंट्स में आपको 9-speed automatic gearbox का भी option देखने को मिलेगा दोस्तों फाइनली बात के इसके प्राइज और लॉंज डे की तो आपको बता दें नेक्स जनरेशन जीब कमपस 2020 का एक्सपेक्टेड एक्स शोरूम प्राइज इंड डैली 17 लैक रूपी से लेके 28 लैक रूपी तक जाएगा और एक्सपेक्टेड mid of 2020 आपको देखने को मिल सकती है तो दोस्तों आने वाला नेक्स जनरेशन जीब कमपस 2020 आपको कैसे लगा स्पोर्टी अंदास के साथ नेक्स जनरेशन जीब कमपस के बारे में आपका क्या सोच रहा हैं आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं दोस्तों अगर वीडियो पसंद